नमस्कार इजी होम टिप्स चैनल में आपका स्वागत है मैं संतोष चोहान आज हम बनाने जा रहे हैं पानी वाले नारेल की बर्फी इसमें मैं एक आपको टिप बताऊंगी वीडियो मुए कि जब यह पानी वाला नारेल हम सुखाते हैं तो इसमें ज्यादा टाइम ना लग इसमें से इसको क्रेक करें कर लेंके अब देखिए मैं इसके उपर का नारेल का पानि नारेल आजेल निसले साफिय है इस तरह से और यह बड़ी आसानी से छिल जाता है क्योंकि पानी वाला सूखा नारिल है और छोटे पीसी में इसको काट के और इसको धो के एक बार और फिर हम इसको ग्राइड कर लेंगे जब छोटे पीस में काट लेंगे तो धोली जिएगा अब देखे ग्राइड कर लिया है इसको एक बोल में हम निकाल लेते हैं यह पानी वाले जो नारिल की बर्फिय खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है अम यहां पे एक कप से थोड़ी कम है यह तो यह मलाई ले रही हूं मलाई में इसका टेस्ट थोड़ा जादा अच्छा आता है बहुतसों में से पूछते हैं मलाई की जगे हम क्या यूज करें तो ज्यादा था ह्भर architect always स्कॉस की अच्छा है गी निकलने के बाद बचता है करने के बडु मअ घर सो अच्छा रहे गा, 2,3 मिनट पकाया, पूल फलेम पर गीस बन गया है और ईसनी ब Examples अब चीनी थोड़ी जब हमारी मेल्ट हो गई है उसके बाद हमने ये अपना जो पानी वाला नारिल है इसको जो हमने ग्राइंड किया था वो डाल दिया है अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे चीनी मेल्ट होने के बाद ढलिएगा और चीनी पहले ही डालिएगा बुरा अधे से पहले ही अब हमने ये मिक्स कर लिया अच्छी तरह अब ये जो मैं आधा कप जो मैं आपको टिप दे रही हूं ये आधा कप मैंने जो सुखे नारियल का चूरा आता है जो खीर वगरे में नारियल डलता है गोला जिसे कहते हैं तो उसका मैंने यह चूरा डाला है तो सुखे नारियल को मिक्स करने से क्या होता है कि आपको पानी सुखाने में ज्यादा टामने लगे मुश्किल से दो-तिन मिनिट लगेंगे अब हमारी जो बर्फी है बनके तयार हो गई है इसका जो बैटर अब हम इसको जमाने के लिए रख देंगे अब जैसे प्लेट में आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से इसको कर लीजेगा हलका साब प्लेट को ग्रीज कर लेना आप अब इसको अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे और इसको जमने के लिए हम फ्रीजर में एक घंटे के लिए रखेंगे इसको फ्रीजर में रखना है एक घंटे के लिए अब एक घंटे बाद आप देख रहे हैं हमारी जो बर्फी है वो जम के तयार है अब हम इसको शेप दे देंगे और इसको चौको टुक्ड अपिसको नारील का जो हमारा है इसमें तोड़ा गवाज़ी दक्षा नंगी को देखने में अच्छी लगती है इसको की लिएत्र परो यह देखने में थोड़ी सुंदर लगती है इस तरह जब करते हैं तो नारेल की बर्फी हमारी बनके तयार है आप इस रेसीपी को जरूर ट्राई कीजिएगा और कैसी बनी हमेशा की तरह अपना फीडबेक दीजिएगा और इसी तरह की मलाई से बनाई हुई रेसीपी में आगे और भी अपलोड करूंगी तो आप जरूर देखिएगा